उद्धैपर के सुखेर इस्तित नए लाइफस्टाइल एंड शॉपिंग डेस्टिनेशन अर्बान स्कॉार मोल को दुनिया की सबसे बड़ी आउटडोर पैंटिंग और दुनिया की सबसे बड़ी इंडोर पैंटिंग निर्मान के लिए जीनियस फाउंडेशन के वर्ल्ड अफ इंडिया की ओर से दिये गए इस प्रमान पत्र को स्विकार किया गया है इस दोरान यहां वर्ल्ड की सबसे लंबी पैंटिंग के साथ सबसे बड़ी चित्रकारी की गई है जिसका पेमाना लगभग 280 पर मीटर का है इस प्रोजेक्ट से लोगों को जोड़ने के लिए गया है जिससे आकश्ण का केंद्र बन सके शहर में बनाए गई इस पैंटिंग में एक में जोकर और दूसरे में नो सुपरस्टार के चित्र बनाए गए हैं अबन स्क्वेर मॉल को आज दो वर्ल्ड रिकॉर्ड की अवर्ड मिले हैं एक लॉंगेस्ट इंडॉर लाज़ेस्ट इंडॉर पेंटिंग एक लाज़ेस्ट आउटओर पेंटिंग उसकी डीटेल्स हमने आपको प्रेस रिलीज में अलड़ी दे दी है जैसे मैंने बताया यह पेंटिंग हमने क्रिए इसलिए करी गई है ताकि यह एक लाइस्टाइल प्रोडक्ट है यहां पर लोग आके इंजॉय करते हैं फोटोग्राफ्स खीचते हैं तो यह एक कारण बनेगा कि लोगों को यहां पर आके इंजॉय करने का देखने का टाइम स्पेंट करने का मॉल में और सिर्फ हम मॉल और कमर्शल बिल्डिंग नी बनाना चाहते थे हम कुछ स्पेशल क्रेट करन और यह बहुत डिफिकल्ट पेंटिंग्स हैं क्रिएट करना और रिकॉर्ड एक आठ दिन में बनी है एक बारा दिन में बनी है और बहुत प्लैनिंग के साथ बनाया पड़ा इसके लिए मैं यह भी बोलना चाहूंगा हमारा मॉल दो-तीन महने डिले हुआ क्योंकि इसकी प बॉलीवोड की उपर जो कि मारे सिनिमा की वाल है उसके उस पर करा है हमने और बॉलीवोड के सारे आइकॉंज अगर आप देखेंगे अमिता बच्छन शारू कांच, सल्मान कान, दिपिका पाडूपोन, श्रीदेवी, रजनी कांथ उनको हमने उनमें रखा है ताकि जो आ नैशनल कारेक्टर है उसको राजस्थानी लुक देते वे उसको साफा पैना के हमने जोकर का एक पेंटिंग क्रेट करवाया है वह अगेन आइडिया था कि ये मॉल जो है पुराना बहुत कुल्च्रल सिटी है उसमें हम एक बहुत मॉडर्ण प्रोजेक्ट लेकर आए है त तो वह एक डिस्प्ले करने के लिए हमने उसको उस तरीके से बनाया था